सब्सक्राइब कर लीजिए Rv channel को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
दोस्तों OnePlus ने लॉन्च कर दिया है OnePlus का Nord N10 5G smartphone, जो कि OnePlus की तरफ से एक मिड रेंज स्मार्टफोन है। दोस्तों इसकी कीमत आपको मिल जाएगी 18,000 से 20,000 के आसपास। तो ये मोबाइल इंडिया के अंदर भी उम्मीद है जल्दी लॉन्च हो जाएगा, लेकिन अभी इसी कीमत पर आपको मिलता है Redmi की तरफ से Note 9 Pro Max 18,500 का। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा कि आपको अभी Note 9 Pro Max खरीद लेना चाहिए या फिर आपको वेट करना चाहिए OnePlus Nord N10 का। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। दोस्तों Note 9 Pro Max के अंदर भी आपको डिस्प्ले दी गई है IPS और OnePlus Nord N10 5G के अंदर भी आपको IPS से डिस्प्ले दी गई है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर मुझे ये दोनों ही मोबाइल्स एवरेज लगे, क्योंकि अगर AMOLED display होती तो काफ़ी बढ़िया रहता, क्योंकि दोनों की कीमतें काफ़ी ज़्यादा हैं। तो अगर आपके लिए डिस्प्ले की क्वालिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको डिस्प्ले बहुत अच्छी चाहिए, तो दोस्तों दोनों के अंदर आपको IPS ही डिस्प्ले मिलती है, AMOLED तो नहीं दी गई। बाकी अगर आपको इन दोनों में से कोई सा लेना है तो आप Note 9 Pro Max ले सकते हैं अभी, क्योंकि आपको OnePlus Nord N10 5G के अंदर भी AMOLED display नहीं मिलती, IPS ही मिलती है। अगर AMOLED होती OnePlus के अंदर तो मैं आपसे सजेस्ट करता कि आप वेट कर लीजिएगा इसका। तो अगर आपको डिस्प्ले की वजह से ही मोबाइल लेना है इन दोनों में से, तो आप अभी Note 9 Pro Max ले सकते हैं। इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया ही दी गई है। बाकी दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा, तो Note 9 Pro Max में आपको पीछे की तरफ 4 कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है 64 मेगापिक्सल का, दूसरा 8, तीसरा 5 और चौथा 2 मेगापिक्सल का। फ्रंट कैमरा है इसका 32 मेगापिक्सल का। OnePlus Nord N10 के अंदर आपको पीछे की तरफ 4 कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है 64 मेगापिक्सल का, दूसरा 8, बाकी के 2 कैमरे हैं 2-2 मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका 16 मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की जो परफॉर्मेंस है वो Note 9 Pro Max के अंदर भी आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है और दोस्तों OnePlus Nord N10 के अंदर भी आपको काफ़ी बढ़िया ही कैमरा देखने को मिलेगा। कैमरे के अंदर दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं, ये भी काफ़ी अच्छा है और वो भी काफ़ी बढ़िया ही होगा। तो अच्छे कैमरे के लिए आप अभी Note 9 Pro Max ले सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर आपको डिज़ाइन ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो OnePlus Nord के अंदर आपको N10 के अंदर आपको प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है और Note 9 Pro Max के अंदर आपको ग्लास डिज़ाइन मिल जाता है गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ। तो अच्छे डिज़ाइन के लिए आप Note 9 Pro Max ही खरीदिएगा, इसके अंदर आपको डिज़ाइन की जो क्वालिटी है वो ज़्यादा बढ़िया दी गई है। लेकिन दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर, आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया चाहिए, तो दोस्तों Redmi के Note 9 Pro Max के अंदर आपको दिया गया है Snapdragon 720G processor और OnePlus Nord N10 5G के अंदर आपको मिल जाता है Snapdragon 690 processor. तो ये खूबी आपको ज़्यादा बढ़िया मिलती है OnePlus के अंदर। अगर आपको दोस्तों परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो आप वेट करिएगा OnePlus का। Nord N10 के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। प्रोसेसर इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया दिया गया है Note 9 Pro Max से। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको बैटरी ज़्यादा अच्छी चाहिए तो बैटरी के अंदर वैसे आपको दोनों मोबाइल्स काफ़ी बढ़िया मिलते हैं। Note 9 Pro Max के अंदर आपको बैटरी दी गई है 5000 mAh की 33 वाट के फास्ट चार्जर के साथ। इसी के साथ OnePlus Nord N10 के अंदर आपको बैटरी मिलती है 4300 mAh की। इसके अंदर भी आपको 30 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर मिल जाता है।
Redmi Note 9 Pro Max के साथ आपको 33 वाट का दिया गया है। तो दोस्तों चार्जर तो दोनों के साथ काफ़ी बढ़िया ही दिए गए हैं और बैटरी बैकअप दोनों के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों अभी आप Note 9 Pro Max ले सकते हैं अच्छी बैटरी के लिए, इसके अंदर भी आपको काफ़ी बढ़िया बैटरी दी गई है और चार्जर भी काफ़ी फास्ट मिल जाता है। इस चीज़ को लेकर ये मोबाइल भी काफ़ी बढ़िया है। बाकी दोस्तों एक खूबी आपको OnePlus Nord N10 के अंदर ये बहुत बढ़िया मिल जाती है, ये मोबाइल 5G है। तो 18 से 20 हज़ार के बजट के अंदर इस मोबाइल के अंदर आपको 5G का सपोर्ट मिल जाएगा। अगर आपको 5G smartphone ही लेना है तो आप इस मोबाइल का ज़रूर वेट करिएगा, जब ये इंडिया में लॉन्च हो जाए आप इस मोबाइल को ले सकते हैं। तो दोस्तों देखा जाए तो चार खूबियाँ Note 9 Pro Max के अंदर ऐसी हैं जो अगर आपके लिए मैटर करती हैं तो आप अभी Note 9 Pro Max ले सकते हैं इन चार चीज़ों के लिए, बिना वेट करे OnePlus Nord N10 5G का। देखिए दोस्तों अगर आपको कैमरा अच्छा चाहिए तो भी आप ये मोबाइल ले सकते हैं, इसके अंदर आपको कैमरा काफ़ी बढ़िया दिया गया है। इसी के साथ अगर आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो भी आप Note 9 Pro Max लीजिएगा, इसके अंदर आपको डिज़ाइन की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी दी गई है। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको डिस्प्ले अच्छी चाहिए तो भी आप Note 9 Pro Max ले सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर भी आपको IPS display दी गई है। अगर OnePlus Nord N10 5G के अंदर AMOLED display होती तो मैं आपको वेट करने के लिए सजेस्ट करता। बाकी दोस्तों अगर आपको बैटरी अच्छी चाहिए तो भी आप Note 9 Pro Max ले सकते हैं। तो ये चार खूबियाँ इसके अंदर आपको बहुत बढ़िया दी गई हैं, एक तो अच्छा डिज़ाइन, दूसरा अच्छी डिस्प्ले, तीसरा अच्छा कैमरा और चौथा अच्छी बैटरी। तो अगर आपको ये चार ही खूबियाँ चाहिए तो आप अभी Note 9 Pro Max ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों तीन खूबियाँ हैं OnePlus Nord N10 5G के अंदर। एक तो OnePlus Nord N10 के अंदर आपको ये खूबी बहुत अच्छी मिलती है, इसका यूज़र इंटरफेस आपको ज़्यादा बढ़िया मिलेगा Note 9 Pro Max से। दूसरा इसके अंदर आपको प्रोसेसर जो दिया गया है वो ज़्यादा अच्छा है, हैवी यूज़ को लेकर ये मोबाइल ज़्यादा बढ़िया रहेगा Note 9 Pro Max से। और तीसरी खूबी ये है, अगर दोस्तों अगर आपको 5G smartphone चाहिए तो आप OnePlus Nord N10 5G का वेट करिएगा। ये तीन खूबी इसके अंदर बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं। अगर आपके लिए ये तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं तो आप ज़रूर इस मोबाइल का वेट करिएगा। Note 9 Pro Max ना लेके आप OnePlus Nord N10 5G का वेट करिएगा। इन तीन चीज़ों के लिए ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा। अब आप बताइएगा दोस्तों कमेंट करके, आपको अभी Note 9 Pro Max ज़्यादा अच्छा लगा या फिर आप वेट करना पसंद करेंगे OnePlus Nord का, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे दोस्तों ये दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी बढ़िया लगे। बाकी अब देखते हैं प्राइस क्या होता है OnePlus Nord N10 5G का। आप कौन सा मोबाइल पसंद करते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।